कुछ लोगों को भारत की रैंकिंग 142 से 100 होने की बात समझ नहीं आती है इनको कोई फर्क नहीं पड़ता और इसमें कुछ लोग को ऐसे हैं जो पहले वर्ल बेंक में रह चुके हैं वो आज भी भारत की रैंकिंग पर सवाल उठा रहे हैं यदि मैं ऐसे लोगों से कहना चाहता हूँ यदि इन्सोल्वेंसी कोड बैंकरप्सी कोड कॉमर्शियल कोड अगर ऐसे काननी सुधार आपके समय में हुए होते तो हमारी ये रैंकिंग आपके सवभागय में नहीं आती क्या कि देश के सिति नहीं सुधरती क्या कि यह किया कुछ नहीं और जो कर रहा है उसको सवाल पूछे जा रहा है कि वैसे यह भी सहींग की बात है कि वर्ल बैंक ने इज अब डूइंग बिजनेस की प्रक्रिया साल 2004 में शुरू की थी कि बड़ा महत्वपून गेर है और इसके बाद 2014 तक किसकी सरकार रही यह भी आप सबको पता है मैं ऐसा प्रधानमंत्री हूं उसने वर्ल बैंक का बिल्डिंग में नहीं देखा है जब पहले वर्ल बैंक को चलाने वाले लोग यह बैटा करते थे मैं तो कहता हूं कि बर्ल बैंक की इस रैंकिंग पर सवाले उठाने के बजाएं आईए हम मिल जुल करके अपनी कमियों को एड्रेस करें एक नई ताकत को जोड़े और नए सपनों को ले करके नया संकल पर ले करके न्यू हिंडिया बनाने के लिए साथ मिलके आगे बढ़ें कि अपले मिलके बढ़ें